नमस्कार, मैं हूं परमवीर सिंह। बिहार विधानसभा का चुनाव नज़दीक आ गया है। 2020 में चुनाव होने वाला है। अभी बिहार का नेतृत्व नीतीश कुमार कर रहे हैं। बिहार ने अभी तक 25 मुख्यमंत्रियों को देखा है। सो विधानसभा चुनाव से पहले हम आपको बिहार के सभी मुख्यमंत्रियों के बारे में बताएंगे, कौन कैसे मुख्यमंत्री बना। इस कड़ी में सबसे पहला नाम बिहार के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह का आता है। तो आज हम उनके बारे में जानेंगे कि वे कैसे मुख्यमंत्री बने और कृष्ण बाबू का क्या योगदान रहा। आधुनिक बिहार के निर्माता श्री कृष्ण सिंह स्वतंत्रता संग्राम के सेनानियों में से रहे हैं। इनका संपूर्ण जीवन राष्ट्र और जनसेवा के लिए समर्पित था। स्वाधीनता की प्राप्ति के बाद बिहार के नवनिर्माण के लिए उन्होंने जो कुछ किया उसके लिए बिहारवासी सदा उनके ऋणी रहेंगे। राजनीतिक जीवन के संघर्ष में निरंतर शामिल रहने पर भी जिस स्वाभाविकता और गंभीरता के साथ वे अपने उत्तरदायित्वों का निर्वहन करते थे, वह आज के युग में कोई और नहीं कर सकता। सत्य और अहिंसा के सिद्धांत में उनकी आस्था अटल थी। बिहार के श्री डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह का जन्म 21 अक्टूबर अठारह सौ सतासी ईस्वी को उनके ननिहाल वर्तमान नवादा जिला के नरहट थाना अंतर्गत खनवा ग्राम के bhumihar ब्राह्मण परिवार में हुआ था। उनके पूज्य पिता का नाम श्री हरिहर सिंह था। बचपन से ही श्री कृष्ण बाबू में संकल्प, दृढ़ता, स्वाभिमान और ज्ञान के प्रति अभिरुचि आदि गुणों का आभास होने लगा था, जिसका विकास आगे चलकर हुआ। डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह के प्रारंभिक शिक्षा अपने गांव के ही प्राइमरी पाठशाला में हुई और छात्रवृत्ति पाकर आगे की पढ़ाई के लिए वे जिला स्कूल मुंगेर में भर्ती हुए। सन 1906 में एंट्रेंस की परीक्षा प्रथम श्रेणी में पास कर वे पटना कॉलेज के छात्र बने। 1913 में एमए की डिग्री तथा 1914 में बीएल की डिग्री कलकत्ता विश्वविद्यालय से प्राप्त की। अपने युग के अन्य मेधावी छात्रों से अलग श्री बाबू की मनोवृत्ति प्रारंभ से ही सरकारी नौकरी के प्रतिकूल थी। अतः शिक्षा समाप्ति के बाद वे मुंगेर में वकालत शुरू कर दिए। कुछ ही दिनों में उनकी वकालत चमक उठी। विद्यार्थी जीवन से ही डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह राष्ट्र और समाज की सेवा करना चाहते थे। स्वदेशी आंदोलन आदि तत्कालीन राजनीतिक आंदोलनों का काफ़ी प्रभाव पड़ा। वे प्रारंभ से ही लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक तथा श्री अरविंद के विचारों से प्रभावित थे। अतः अपने छात्र जीवन से ही वे एक जननेता के रूप में बिहार के राजनीतिक क्षितिज पर प्रकट हो चुके थे।
राष्ट्रपिता महात्मा गांधी से डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह की पहली व्यक्तिगत भेंट सन 1911 ईस्वी में हुई और उसके बाद ही उनकी जीवन यात्रा में एक नया मोड़ आया। वे महात्मा गांधी के कट्टर अनुयायी बन गए। उत्कृष्ट वाग्मिता का वरदान डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह को प्रारंभ से ही प्राप्त था और अपने इसी सिंह गर्जना के लिए बिहार केसरी की सम्मानपूर्ण संज्ञा से विभूषित हुए। डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह ने पहली जेल यात्रा सन 1911 ईस्वी में ब्रिटेन के युवराज प्रिंस ऑफ वेल्स की भारत यात्रा के बहिष्कार आंदोलन के क्रम में की थी। मार्च 1911 ईस्वी में विजयवाड़ा कांग्रेस के निर्णयानुसार तिलक स्वराज फंड के लिए एक करोड़ रुपया एकत्र करने का जब निश्चय किया गया तो बिहार प्रांतीय कांग्रेस समिति द्वारा निर्मित तिलक स्वराज फंड के डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह संयोजक बनाए गए। अपनी अद्भुत कर्मठता, उदारता और प्रमुख राजनीतिक सूझबूझ के धनी डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह सन 1917 ईस्वी में लेजिस्लेटिव काउंसिल और सन 1934 ईस्वी में केंद्रीय असेंबली के सदस्य चुने गए। भारतीय संविधान जब 1 अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस से लागू हुआ तो डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह के प्रधानमंत्रित्व से ही बिहार में स्वदेशी शासन का श्री गणेश हुआ। वे ही बिहार के एक ऐसे कालपुरुष थे जो जीवन के अंतिम घड़ी यानी 31 जनवरी 1961 तक बिहार के मुख्यमंत्री के सम्मानित पद पर बने रहे। बीच में 1938 में अंडमान निकोबार में राजनीतिक कैदियों को छोड़े जाने के प्रश्न पर ब्रिटिश सरकार से मतभेद के कारण पद त्याग किया था। पुनः एक बार उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस के निर्देशानुसार ब्रिटेन की नीति के विरोध में उन्होंने त्यागपत्र दिया था। श्री कृष्ण बाबू स्निग्धता और उदार भावनाओं के मूर्तिमान प्रतीक थे। दूसरे के कष्ट को देखकर द्रवित होना, मर्मिक दृश्यों के आघात से फूट पड़ना उनका सहज स्वभाव था। उनका हृदय निश्चल प्रेम और दया से परिपूर्ण था। उनका पुस्तक प्रेम अलौकिक तथा और उनकी वाग्मिता सुविख्यात थी। उनकी प्रागट विद्वता से ही अनुप्रमाणित होकर पटना विश्वविद्यालय ने डॉक्टर ऑफ लॉ की उपाधि से उनको नवाजा था। नौ बिहार के निर्माता के रूप में बिहार के श्री डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह को हम लोग कभी नहीं भूल पाएंगे। उनका अनुकरणीय त्याग बलिदान हमारे लिए एक अमूल्य धरोहर के समान है, जो हमें सदा सर्वदा राष्ट्र प्रेम और जनसेवा के लिए अनुप्रेरित करता रहेगा। आज का विकासशील बिहार डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह जैसे महान शिल्पी की ही देन है, जिन्होंने अपने कर्मठ और कुशल करों द्वारा राज्य की बहुमुखी विकास योजनाओं की आधारशिला रखी थी। बिहार हमेशा उनका ऋणी रहेगा। उन्होंने इस राज्य का लगभग 24 वर्ष तक एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस से 1946 तक प्रधानमंत्री के रूप में, 1946 से इकसठ तक मुख्यमंत्री के रूप में सेवा करते रहे एवं इस राज्य के नवनिर्माण में महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण भूमिका उन्होंने निभाई। डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह ने अपनी बहुआयामी प्रतिभा, विराट व्यक्तिगत सेवा और साधनामय जीवन के कारण जो विराट यश और गौरव अर्जित किया था, वह उनके विशाल और विलक्षण व्यक्तित्व के सर्वथा अनुरूप था। श्री बाबू अब हमारे बीच नहीं है, किंतु उनका संदेश, उनकी विचारधाराएं, उनके उच्च आदर्श सदैव हमारा मार्गदर्शन करते रहेंगे। उनका कहना था कि आज़ाद होने के बाद हमें जो काम करना है वह निर्माणात्मक है। पहले हमें सिर्फ जोश पैदा करना था और वह वह काम कुछ आसान था। आज हमें अपने देश के करोड़ों लोगों के नज़दीक पहुंचकर उनके हृदय तथा मस्तिष्क को छूना है, ताकि आज उनके भीतर देश के निर्माण में योग देने वाली जो शक्ति कुंठित होकर बैठी है, वह जीवन को सुंदर बनाने के लिए काम करने की उत्कट इच्छा के रूप में प्रभावित हो सके। श्री बाबू के विषय में भारत के महान विभूतियों के विचार हैं। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद उनके बारे में कहते हैं, श्री बाबू एक महान वक्ता थे। जहाँ भी वे भाषण करने को खड़े होते थे, जनता प्रभावित हो उठती थी। देश के लिए बलिदान भावना उनके व्यक्तित्व की विशेषता थी। वहीं भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू कहते हैं, श्री बाबू का ज्ञान बड़े से बड़े पुस्तकालय की पुस्तकों में समाहित ज्ञान के समान था। वे अपने दिल की बातों को छिपाना तो जानते ही नहीं थे। तालाब के स्वच्छ पानी की तरह उनके हृदय में क्या भरा है साफ साफ दिखाई पड़ता था। यह बात संत विनोबा भावे ने श्री कृष्ण बाबू के लिए कही है। डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह देश के स्वतंत्रता के लिए संग्राम करने वाले वीर योद्धा, आधुनिक बिहार के निर्माता तथा देश के लिए एक प्रमुख नेता थे। यह बात डॉक्टर जाकिर हुसैन ने उन, उनके लिए कही है। श्री बाबू ने उस राज्य के लिए अपने को समर्पित कर दिया था जिसके शासक थे। उनके तौर तरीके, उनकी बुद्धिमत्ता, अपने राज्य के प्रति उनका स्नेह भाव किसी भी प्रशासन के लिए बहुमूल्य सिद्ध हो सकते थे। यह बात डॉक्टर विधानचंद्र राय ने उनके लिए कही थी। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को शेयर करें और लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब हम आपको बता दें कि बिहार में अब तक 25 मुख्यमंत्री हैं। सो अगला विधानसभा चुनाव आ रहा है, तो विधानसभा चुनाव से पहले हम पच्चीसों मुख्यमंत्रियों के बारे में आपको बताएंगे कि वो किस दल से आए, कैसे आए और वो कैसे मुख्यमंत्री बने।